किस खेत्र की आप बात कर रहे हैं हर्याना में हम हर्याना में जीते हैं हमने करनाटक में समर्थन प्रास्त किया है और यह ठीक है कि केरल में तामिल नाडू में हम उतने शक्तिशाली नहीं हैं मगर हमारा संगठन है पश्रिम भंगाल में बेरा हमें 10 पर 60 सथे स्चोरा कम प्लप मिला हुआ अगर आप लूट की बात करते हैं तो पिर 10% वोट की बात करिए एक परसेंट पले बात करिए इस सदन में एक एक तको की पार्थियाँ है एक एक जप्थिकी की पार्थि और वो हमारे साथ हमारे खिलाब जमगट करके और हमें हटाने का प्रयास करने का पूरा धिकार है बगर है वह एक एक व्यक्ति की पार्टी एकला चलो रहे हैं और चलो एकला अपने चुनाव क्षेटर से और दिल्मी में आकर हो जाओ इखटे रहे किस लिए एकक्ति हो जाओ देश के भले के लिए वागत है हम भी अपने घंक से देश की सेवा कर रहे हैं और अगर हम देश वक्त नहोते और अगर हम निस्तवार के भाव से राजनीत में अपना इस्थान बनाने का प्रयास न करते और हमारे इन प्रयासों के पीसे 40 सान की साधना है यह कोई आकस्मिक जनादेश नहीं है यह कोई चमतकार नहीं हुआ है हमने मैनत कि हम लोगों में गए हैं हमने संगर्श किया है पार्टी 355 दिन चलने वाली पार्टी है यह कोई चुनाओ में कुकरमुक्टे की तरह से खड़ी होने वाली पार्टी और आज हमें आज हमें अकारण कटगरे में खड़ा किया जा रहा है क्योंकि हम थोड़ी से थोड़ी ज़्यादा सीटे नहीं लिख से के हम मानते हमारी कमजोरी है हमें बहुमत मिलन चाहिए राश्ट्पती ने हमें अउसर दिया हमने उसका लाब उठाने की कोशिश किया हमें सपलता नहीं विली वो अलग बात है लेकिन हम फिर भी सदन में सबसे बड़े विरोधी दल के रूप में बैठेंगे और आपको हमारा सहयोग लेकर सदन चलाना पड़ेगा बगर सदन चलाने में और ठीक तरह से चलाने में हम आपको पूरा सहयोग देंगे या आपको आश्वा समझेना चाहते है बगर सरकार आप कैसी बनाएंगे वो सरकार किस कारिकम पर बनेगी कि वो सरकार कैसी चलेगी मैं नहीं जानता है लेकिन जहां तक जलितों का सवाल है कि डूल कास्ट के टोटल मेंबर्स है 77 और उनमें से 29 मेंबर्स बीजेपी किसे नहीं गए कि भी जानता है सबस्क्राइब के पांच मेंबरें सीपी ए एक मेंबरें कॉंग्रेस 15 मेंबरें जनतादर साथ मेंबरें और सबस्टाइब हमारे मेंबरें अगर आप छोड़कर सत्ता बना चाहते हैं और आप समझते हैं कि वो सरकार टिकाऊ हो दी मुझे तो उसके टिकने के लक्षन दी दिखाई दें पहले तो पहले तो उसका जन्म लेना कषे ने जन्म लेने के बाद जीवित रहना कषे ने और ये सरकार अंतर विरोधों में घिरी हुई देश का कितना लाप कर सकेगी ये प्रश्ण वाचा चिन्न है हर बात के लिए आपको कॉंग्रिस के पास दोड़ना पड़ेगा जब आप उन पर निर्बर हो जाएंगे अभी तो मैं नहीं जानता है पहले पहले चर्चा हुई थी कुछ शर्थे लगाई जा रहे हैं फिर चर्चा हुई कि कॉडिनेटिंग कमेटी बनाना पड़ेगी फ्लोर पर भी हम लोग कॉडिनेशन करते हैं उसके भिला तो सदर नहीं चलता आप सारा देश चलाना चाहते बड़ी अच्छी बात है हमारी शुमकान नाया आपके साथ है हम अपने देश के देश की सेवा के कारी में जुटे रहेंगे हम संच्छा बलके सामने सर चुकाते हैं और आपको विश्वाद दिलाते हैं जो कारी हम अपने हाथ में लिया है वो जब तक राष्ट की उज़े झाल